गुड मॉर्निंग Doctors. आज हम पढ़ने वाले हैं एट्रियम और ventricular systolic and diastolic phase. तो हम स्टार्ट करते हैं कि एट्रियम कैसे systolic फ़ेज़ में जाते हैं और वेंट्रिकल कैसे systolic में फ़ेज़ में जाते हैं और कितना टाइम के लिए होता है, ठीक है। तो एट्रियम जो systolic फ़ेज़ होता है वो होता है ज़ीरो पॉइंट वन सेकेंड और Diastolic जो होता है वो होता है ज़ीरो पॉइंट सेवन सेकेंड, ठीक है। तो होल कार्डिक साइकिल जो होता है वो ज़ीरो पॉइंट एट सेकेंड में काम करता है, ठीक है। सेम एज that ventricle जो होता है उसका systolic जो होता है ज़ीरो पॉइंट थ्री होता है और Diastolic जो होता है वो ज़ीरो पॉइंट फाइव सेकेंड होता है, ठीक है। तो ये मैंने एक ग्राफिकल कह लें या डायग्रामेटिकली कह लें कि मैंने इसको ड्रा करने की ट्राई की है। ये एक लिटिल बिट एट्रियम जो है वो systolic फ़ेज़ में गया, फिर ये फुल कार्डिक साइकिल ये Diastolic में रहता है, ठीक है। फिर एक ज़ीरो पॉइंट वन सेकेंड के लिए systolic और फिर एंड तक Diastolic फ़ेज़ में, ये एट्रियम, ठीक है। जब हम वेंट्रिकल की बात करते हैं तो वेंट्रिकल ज़ीरो पॉइंट थ्री सेकेंड के लिए Diastolic में गया, ठीक है, फिर ज़ीरो पॉइंट फाइव सेकेंड तक Diastolic के लिए फेज़ में चला गया, ठीक है, सेम एज that, ठीक है। तो मैं ये इसमें बताना ये चाह रहा था कि ये किस तरह होता है, ठीक है। वेंट्रिकल जब कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, ठीक है, वो systolic phase zero point one second के लिए ही होता है, ठीक है। उसके बाद वो बिल्कुल रेस्ट में रहते हैं जब तक उसमें ब्लड अगेन कलेक्ट नहीं हो जाता और वेंट्रिकल कंट्रैक्ट करके फिर रिलैक्स होते हैं और उसके बाद फिर एट्रियम एक बार कॉन्ट्रैक्ट कर देते हैं और फिर रेस्ट पे चले जाते हैं, ठीक है। जब हम वेंट्रिकल की बात करते हैं तो वेंट्रिकल ज़ीरो पॉइंट थ्री सेकेंड तक कंट्रैक्ट करते हैं, वो किस तरह। और मैं मेनली इसमें जो बात बताना चाह रहा था कि वो साउंड्स इस systolic और Diastolic में S one, S two and three, S four ये किस तरह और किस तरह मैनेज की जाती हैं या किस तरह प्रोड्यूस होती हैं, ठीक है। या हम ये कहते हैं कि systolic में एस वन और एस टू systolic कैसे हैं और S three, S four diastolic sound कैसे हैं, तो मैं ये मेन बताना चाह रहा था, ठीक है। तो ये है कि इसमें स्टार्ट में एस वन प्रोड्यूस होता है। मैंने आपको लास्ट वीडियोस में बताया था कि एस वन कैसे प्रोड्यूस होता है। एस वन प्रोड्यूस होता है closure of the mitral valve and tricuspid valve के क्लोजर से, ठीक है। क्लोजर से जब साउंड प्रोड्यूस होगा, क्लोजर कब होता है, जब वेंट्रिकुलर यहाँ से स्टार्ट से इन्होंने ज़ीरो पे प्रेशर था, कॉन्ट्रैक्ट करना स्टार्ट किया, ठीक है। इनका जब प्रेशर पहुंचा फाइव पे, ठीक है, जब फाइव पे प्रेशर पहुंचा तो एट्रियम जो था उसका भी फाइव प्रेशर था, ठीक है। जब इससे ऊपर ब्लिंक करने लगता है तो इसका जो प्रेशर है वो सारा का सारा ऊपर एट्रियम में मूव हो सकता है। इस वजह से हमारे जो माइट्रल वाल्व और ट्राइकस्पिड वाल्व हैं जो क्लोज हो जाते हैं उस वक्त एस वन साउंड प्रोड्यूस होता है। होप्स हो कि आपको समझ आई। नेक्स्ट हम जब जाते हैं तो ये कॉन्ट्रैक्ट करता रहता है, ठीक है, और फिर एक स्टेज आता है जब इसका प्रेशर एटी पे पहुंच जाता है, वेंट्रिकुलर का प्रेशर एटी पे पहुंचता है। जब एटी पे पहुंचता है तो उसके बाद मैं ये मेनली लेफ़्ट साइड की बात कर रहा हूँ, ठीक है। ये प्रेशर्स जो हैं वो 80 और 120 लेफ़्ट साइड पे होते हैं। राइट साइड के प्रेशर्स वो मैं बता देता हूँ लास्ट पे फिर क्या क्या होते हैं, ठीक है। मैं ये बताया कि एस वन साउंड कैसे प्रोड्यूस होता है। फिर जब इसका प्रेशर 80 पे पहुंचता है, ठीक है, तो हमारे एओर्टिक वाल्व जो हैं वो ओपन हो जाते हैं। जब एओर्टिक वाल्व ओपन हो जाते हैं, ब्लड बाहर जाना स्टार्ट हो जाता है और हार्ट कंट्रैक्ट करता रहता है, ठीक है। जब इसका प्रेशर 120 पे पहुंचता है तो फिर उसके बाद हार्ट रिलैक्स करना स्टार्ट करता है। जब रिलैक्स करना स्टार्ट करता है और अगेन वापस 80 पे प्रेशर आता है तो उस वक्त हमारे जो वाल्व हैं एओर्टिक वाल्व वो क्लोज़ होते हैं, ठीक है। जब वो क्लोज़ होते हैं तो उससे एस टू साउंड प्रोड्यूस होता है जो कि systolic के बिल्कुल एंड पे प्रोड्यूस होता है, ठीक है। उसके बाद जो वेंट्रिकल है वो डायसिस्टोलिक फेज में चला जाता है, ठीक है। जब डायसिस्टोलिक में जाता है तो हमने बात की थी कि एस थ्री साउंड कैसे प्रोड्यूस होता है। एस थ्री साउंड प्रोड्यूस होता है कि रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग से। रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग कैसे कब स्टार्ट होगी? जब हम यहाँ पे पहुँचेंगे, मतलब ये कि वेंट्रिकल जो है वो डायस्टोलिक फेज़ में आया है और जब डायस्टोलिक में आया है तो जो फर्स्टली तो रैपिड जो, जो ही उसका प्रेशर फाइव पे पहुँचता है तो हमारे जो माइट्रल वाल्व होते हैं या ट्राइकस्पिड वाल्व होते हैं तो वो ओपन हो जाते हैं, ठीक है। तो रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग होती है। उस वेंट्रिकुलर फिलिंग से जो साउंड प्रोड्यूस होती है हम उसको कहते हैं कि एस थ्री साउंड है, ठीक है। जब हम नेक्स्ट जाते हैं, जब हम नेक्स्ट जाते हैं तो उस वक्त हम देखते हैं कि एस फोर साउंड जो है वो तकरीबन यहाँ पे पहुँच प्रोड्यूस होता है। क्यों प्रोड्यूस होता है? जब हाइपरट्रॉपिक वेंट्रिकुलर होता है, और मैंने आपको बताया था कि रैपिड एक्टिव फिलिंग जो है जब एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट करता है तो वेंट्रिकल जो फिल होता है उसको बोलते हैं, उस वक्त जो साउंड प्रोड्यूस होती है उसको बोलते हैं हम एस फोर साउंड। मैं रिपीट करता हूँ ये चीज़, मैंने बताया था आपको कि वेंट्रिकुलर फिलिंग के तीन फेज़ होते हैं, ठीक है। फर्स्टली तो ये होता है कि एंड systolic वॉल्यूम जो है वो बचा होता है, ठीक है। उसके बाद फर्स्ट स्टेज स्टार्ट होता है। फर्स्ट स्टेज में क्या होता है कि हमारे पास जो भी ब्लड कलेक्ट हो चुका होता है एट्रियम में, वो वॉल्व खुलते हैं तो वो डायरेक्ट नीचे आ जाता है, ठीक है। अगर एट्रियम से वो जो कलेक्टेड ब्लड है ना वो डायरेक्ट नीचे बहुत तेज़ी से आता है या प्रेशर से आता है तो उससे एस थ्री साउंड प्रोड्यूस हो जाती है, ठीक है। सेकंड फेज़ हमारा ये था कि फिर एट्रियम एज आ ट्यूब काम करता है कि ऊपर से जो भी ब्लड आएगा वो डायरेक्ट आगे ही भेज देगा, खुद नहीं रखेगा, ठीक है, क्योंकि वाल्व ओपन है, ठीक है। फिर एक फेज़ आता है जब एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट करता है, ठीक है, और फिर हमारा जो एक्टिव फिलिंग होती है। ये दोनों तो पैसिव हैं क्योंकि ये तो बस जो ब्लड इकट्ठा हुआ था वही नीचे आ गया, ये जो है बस जो ब्लड आ रहा है वही नीचे खुद ही जा रहा है। और ये जो है इस स्टेप में क्या होता है कि एट्रियम जो है वो कॉन्ट्रैक्ट करता है और एट्रियम के कॉन्ट्रैक्ट करने से जो ब्लड नीचे आता है उसको बोलते हैं एक्टिव वेंट्रिकुलर फिलिंग। उस एक्टिव वेंट्रिकुलर फिलिंग में जब हमारे वेंट्रिकल बहुत ज़्यादा सख्त हो जाते हैं तो ये हमारा ब्लड इजीली नीचे नहीं आ सकता, तो इसको हम बोल, इस दौरान एस फोर साउंड प्रोड्यूस होती है। ठीक हो गया। Thank you doctors. This is the S four, S three, S one, S two sounds in the systolic and diastolic phase. Goodbye.